दोस्तों, बिहार सरकार के तरफ से एक बहुत ही बड़ी खबर आ रही है। अब हर ब्लॉक में सात Data Entry Operator की बहाल होगी। कैसे बहाली किया जाएगा, चयन प्रक्रिया क्या होगा, योग्यता क्या होगी, क्या क्या डॉक्यूमेंट लगेंगे, कब तक बहाली होगी, सारी जानकारी इस वीडियो में हम आपको देने वाले हैं। तो वीडियो को शुरू से लेकर के लास्ट तक जरूर देखिए और चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कृपया सब्सक्राइब करने के साथ ही वीडियो को लाइक कर दे और जितना हो सके शेयर करें कि और लोगों को भी यह जानकारी मिल सके। चलिए अपना वीडियो को हम शुरू करते हैं।
हर अंचल में सात Data Entry Operator बहाल होंगे। राजस्व विभाग में अड़तीस सौ तिरासी पदों पर होगी अस्थायी बहाली। सरकार ने पद स्वीकृत किया तो प्रक्रिया हुई शुरू। राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग में जल्द ही अड़तीस सौ तिरासी पदों पर बहाली होगी। खास बात यह है कि सभी बहाली अस्थायी होगी, साथ ही साथ उन्हें नियमित वेतनमान मिलेगा। विभाग ने बहाली के लिए कर्मचारी चयन आयोग को अधिसूचना भेजने की तैयारी शुरू कर दी है। पदों की संरचना तैयार कर ली गई है। राज्य सरकार ने पिछले कैबिनेट की बैठक में इन पदों को सृजित करने की मंजूरी दी थी। अब विभाग बहाली की प्रक्रिया शुरू कर रहा है। जिन पदों पर बहाली होनी है उनमें अधिकतर पद डाटा एंट्री ऑपरेटरों के हैं। एक पद सिस्टम एनालिस्ट का है जो नए वेतनमान में केवल ग्यारह का है। प्रोग्रामर के भी पाँच पद है जो नए वेतनमान में लेवल आठ के हैं। इसके अलावा जिला एवं अनुमंडल स्तर के राजस्व कार्यालयों में Data Entry Operator की बहाली होनी है। यहाँ पे हम आपको बता दें कि हर अंचल में सात Data Entry Operator की बहाली होगी, जिसका आपको अधिसूचना कर्मचारी चयन आयोग को भेज दिया गया है। तुरंत ही इसका अगला प्रोसेस चालू कर दिया जाएगा। इन सारे पदों पर राजस्व एवं भूमि विभाग का नियंत्रण रहेगा, उनकी ही देखरेख में यह पद पर बहाली की जाएगी। डाटा एंट्री ऑपरेटरों और प्रोग्रामरों की बहाली की व्यवस्था में हुआ बड़ी बदलाव। राज्य सरकार ने डाटा एंट्री ऑपरेटरों और प्रोग्रामरों की बहाली की पूरी व्यवस्था बदल दी है। अब बेल्ट्रॉन के माध्यम से सीधे इनकी बहाली की जाएगी। किसी भी विभाग या जिला स्तरीय किसी सरकारी कार्यालय में इनकी जरूरत पड़ने पर वह सीधे बेल्ट्रॉन को अपनी मांग भेजेंगे। इसके बाद संबंधित कार्यालय को मांग के मुताबिक निर्धारित संख्या में आपूर्ति करवा दी जाएगी। इस संबंध में प्रशासनिक सुधार मिशन ने सभी जिलों को लिखित आदेश जारी किया है। हम आपको बता दें कि बेल्ट्रॉन नाम का एक विभाग होगा जिसके माध्यम से यह बहाली किया जाएगा। इस नई व्यवस्था को पूरी तरह से ऑनलाइन करते हुए पारदर्शी बनाया गया है। इसके लिए ईआरपी यानी कि एप्लाई रिसोर्स प्लानिंग नामक ऑनलाइन व्यवस्था तैयार की गई है। इसमें संविदा पर बहाल होने वाले सभी डाटा एंट्री ऑपरेटरों, प्रोग्रामरों समेत अन्य सभी कर्मचारियों को जोड़ दिया जाएगा। इन सभी की एंट्री सूचीबद्ध तरीके से रहेगी। किसी विभाग या कार्यालय से जितनी भी संख्या से लोगों की डिमांड आएगी, इसमें बेल्ट्रॉन की सूची तैयार के मुताबिक लोगों की सप्लाई की जाएगी। मैं आपको बता दूं कि बेल्ट्रॉन के माध्यम से ही लोगों का सप्लाई भी किया जाएगा और जो भी Data Entry Operator या प्रोग्रामर पहले से संविदा के आधार पर काम कर रहे हैं उनको भी यहाँ पे परमानेंट कर दिया जाएगा। लेकिन अभी इसके लिए कोई ऑनलाइन प्रक्रिया चालू नहीं की गई है। जब भी ऑनलाइन चालू होती है मैं आपको वीडियो के माध्यम से बता दूंगा।
जैसा कि आपने देखा कि मैंने आपको जो भी जानकारी बताने के लिए बोला था वह जानकारी बता दिया। यह वीडियो कैसी लगी आप कमेंट करके ज़रूर बता दें और चलिए मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।